दोस्तों, कहा जाता है झुकती है दुनिया, झुकाने वाला चाहिए। आप स्वयं देख लीजिए, भारत ने जहां Canada से कहा कि अपने राजदूतों को बाहर निकालो, ये भैया जी सबूत तो दे नहीं पाए, तो Canada के जस्टिन ट्रूडो के भैया जी सुर ढीले पड़ गए। उनका कहना है कि हमें एस्केलेशन नहीं चाहिए, हम तो भैया मामले को सुलझाना चाहते हैं। ये ट्रूडो ने कहा था। अब उनके विदेश मंत्रालय ने कहा है कि भैया जी ये जो डिस्कशन है वो प्राइवेटली होना चाहिए। क्यों भाई साहब ऐसा क्यों कह रहे हो? तो बोलते हैं कि डिप्लोमेटिक डिस्कशंस जब प्राइवेट में हो तो उनसे परिणाम निकलता है। हमने कहा बड़ी जल्दी आपको समझ में आ गई ये बात। मतलब Canada के प्रधानमंत्री ने संसद में खड़े होकर भारत के ऊपर आरोप लगाए थे, तब ये ज्ञान कहां मर गया था आपका? आपने पूरी दुनिया के सामने भारत की इमेज पर बट्टा लगाने का प्रयास किया था, बिना सबूतों के हवा फेंक रहे थे। आज भैया जी अपने देश में मुंह दिखाने के लायक नहीं बचे हैं जस्टिन ट्रूडो। आज जनाब हालत ऐसी है कि इनके खुद के सांसद पूछ रहे हैं कि भैया जी भारत को नहीं तो कम से कम हमें तो दिखा दो सबूत। आज तक भैया जी पंद्रह बीस दिन होने को आ गए, एक सबूत का तिनका पैदा नहीं कर पाए हैं। कहते हैं अभी भी क्रेडिबल एलिगेशन है, क्रेडिबल इंटेलिजेंस है। भैया जी कोर्ट ऑफ लॉ में पेश कर सको ऐसे सबूत दिखाइए, सबूत है नहीं तो भैया जी अब जो है अपना सा मुंह लिए बैठे हैं, कह रहे हैं कि भैया चुपके से बातचीत हो जाए और ये डिप्लोमेटिक विवाद निपट जाए। हमारा Modi साहब से हाथ जोड़ के निवेदन है, Canada को बेल आउट नहीं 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 दिया जाना चाहिए। ये दुष्ट लोग हैं, सठे साठ्यम समाचरेत, ये भैया जी डब्बे में फंसे हैं। जब तक ट्रूडो जब तक ट्रूडो उसी संसद में खड़े होकर माफी नहीं मांगते हैं भारत से, तब तक भाई साहब रत्ती भर भी राहत ट्रूडो को नहीं दी जाना चाहिए। और वैसे दोस्तों हम लोगों में महान बनने का बड़ा चस्का रहता है, अगर हमने दी तो हमसे बड़ा बेवकूफ पूरी दुनिया में कोई नहीं होगा, क्योंकि यदि एक बार हमने महानता दिखाने के चक्कर में ट्रूडो को छुटकारा दे दिया तो भविष्य में दुनिया का कोई भी एरा गेरा नत्थू घेरा प्रधानमंत्री हमारे खिलाफ कोई भी आरोप लगाता रहेगा और हम भैया जी हर बार सांप निकल जाने के पीछे क्या लाठियां पीटते रहेंगे। रही बात America की, तो देख लीजिए क्या कहना है कि भैया जी हमें कुछ लेना देना नहीं है, Maldives में जो है भारतीय सेना को निकाला जा रहा है तो भारत और Maldives आपस में निपट लें। मतलब भाई साहब इंडियन ओशन के लिए ये जिम्मेदारी है America की। बाइडन बब्बा हो गए हैं बूढ़े, लेकिन चाइनीज राजा की गोद में बैठ के लॉलीपॉप चूस रहे हैं बाइडन।
देख लीजिए आप किस तरीके से गैर जिम्मेदाराना एटीट्यूड है। आज भारतीय सैनिकों को जो कि रिपेयर मेंटेनेंस करने के लिए Maldives में है, उनको निकालने की बात चल रही है। कल डिएगो गार्सिया से America को धक्के मार के निकाला जाएगा और वहां पर चीन बैठेगा, हम भी देखेंगे। तब भारत भी यही कहेगा कि भैया जी America और चीन आपस में निपट लें, हमें क्या कोई फर्क नहीं पैंदा। इसलिए भाई साहब जमाने भर का सिद्धांत है, अपनी सुरक्षा के लिए हमने खुद शक्तिशाली बनना होगा। America पर, रूस पर अर्मेनिया डिपेंडेंट था। देख लीजिए आज अर्मेनियंस को दर दर की ठोकरें खानी पड़ रही हैं। इसलिए दोस्तों जो लोग इतिहास से नहीं सीखते वो लोग कम से कम वर्तमान से तो सीख लें।